गज़ल नवासी। हिज्र में आशिक अपना हाल बयां करते हुए कहता है कि जुदाई की आग से मेरी जान, मेरा जिगर सब जल गए हैं। हर रात जुदाई की आग मेरे सीने में लगती है और मुझे सिर से पैर तक जलाकर खत्म कर देती है। यह माशूक खुद ही जिगर पर जख्म लगाता है और फिर खुद ही उन पर नमक छिड़कता है। इस हालत में फरियाद और आहें ही आशिक का साथी होती हैं। इस जुदाई की आग की गहराई बयान करते हुए ख्वाजा साहिब कहते हैं कि इसके शोले के सामने दोज़ख की आग एक चिंगारी की तरह है। जुदाई में तेरी जले है जानो जिगर दिल जलों के, कैसा वक्त है कि दिल पे आ पड़ी आफत दिल जलों के। सर से पैर तक जल गया जुदाई की आतिश में, हाल कोई बताओ मोहम्मद को हम दिल जलों के। आंख में खून है रवा, खुश्क हो गया है जिगर, आग वो आई जले समंदर ज़मीं सब दिल जलों के। दिल में लगती है नई आग हर एक रात मेरे, कि सुबह की आहों से कहीं जल ना जाए जिगर दिल जलों के। एक तरफ तो देता है जख्म जिगर पर आशिकों के, फिर छिड़कता है जिगर पर नमक हंस कर दिल जलों के। साथ अपने हैं सिर्फ फरियाद और आहें सुबह की, भागते हैं देख कर सब हाले जिगर दिल जलों के। आतिशे इश्क बनती है शोला दिल पर मोइन कुछ इस तरह, कि जलता हुआ दोज़ख तो है चिंगारी दिल जलों की। गज़ल नब्बे। इस गज़ल में आशिक आगाह करता है कि इश्क के दर्द का राज हर किसी से नहीं कहना चाहिए, क्योंकि लोगों की बात तो एक तरफ, मेरा दिल भी मेरा गम सुनने को तैयार नहीं, इसीलिए मैं खामोशी इख्तियार कर लेता हूँ। असल में दुख दर्द ही आशिक का बिछोना होता है। दर्द दिल हर शख्स से अपना छिपाना चाहिए, आशिक को सोजे दिल घास फूस से ना कहना चाहिए। मैं कभी कभी दिल से खुद ही गम का फसाना कहता हूँ, गर दिल भी फिर जाए तो खामोश रहना चाहिए। हालांकि मेरा बदन तेरे दर पे है, मगर हर एक से कमतर हूँ। जब तेरा जाबाज हूँ तो वापस ना आना चाहिए।
जिस्म से दिल को अलग कर, फिर जां का शिकार कर। खुशकिस्मत शहबाज को गिद्ध ना कहना चाहिए। तेरे लबे लाली का बीमार खून के बिस्तर पर सोता है। आशिकों के तकिए को रेशम न समझना चाहिए। यूं तो तेरे आगे रखता हूँ गुनाह मैं बेहिसाब, गर कहे तू रूबरू होकर सुनाना चाहिए। ए मोइन, लोगों से ना कहे राज उसके गमे इश्क का, हर किसी से हाल शाहों का ना कहना चाहिए। इस गज़ल में अनोखे ढंग से वहदत की सिफत की गई है। हर शेर में सवाल पूछा गया है और सवाल में ही उसका जवाब है। कौन है, वह कौन है, से खुद ही जवाब मिल जाता है। खुदा अपने को जुदा जुदा सूरतों और लिबासों में जाहिर करता है, लेकिन हम अनजानों को एक के दो दिखाई देते हैं, यानी इस वहदत में कसरत दिखाई देती है। दिखाए पर्दे के पीछे हसीं चेहरा, वो कौन है? हटाए रुख से हर वक्त एक पर्दा, वो कौन है? कब तक देखेगा तू भेंगों की तरह उसको मुख्तलिफ लिबास में, जुदा जुदा सूरत और लिबास में आए जो, वो कौन है? जाम हथेली पर रख कर देखे वो उसमें हुस्न अपना, बढ़ाए जो मस्ती और सरूर मय की, वो कौन है? यकीन है कि यार मेरा छह दिशाओं से है परे, आए जो दूसरी राहों से हरदम, वो कौन है? इश्क के मकबरे में है जो, दोनों जहां की दौलत है जो, देखता है दिल में फिर दिल से मिट जाए, वो कौन है? पास कुछ नहीं है मेरे, मगर आशिक मैं उस दिलबर का हूँ, आशिकों के नाज नखरे जो उठाए, वो कौन है? शामे जुदाई में दिल के आंगन पर छा जाता है गम का अंधेरा, फिर जां के गुंबद पर जो चांद सा चेहरा दिखाए, वो कौन है? शाखे गुल के तख्त पर गुल झूलता है नाज से, दर्द भरे नगमे जो बुलबुल गुनगुनाए, वो कौन है? बुलबुल की तरह मोइन अपने यार का दीवाना हुआ, चहचहाता है जां के गुलशन में जो, वो कौन है?
गज़ल बानवे। अपने यार के नूर पर फिदा रूह, इश्क की खुशबू पाकर जिस्म की कैद से आज़ाद हो जाती है। दिल पर चलाए गए माशूक के नश्तर आशिक के लिए असरदार दवा साबित होती हैं। उसी आशिक को यार का विसाल हासिल होता है जो खुदा का दर नहीं छोड़ता। आ रही बू कहाँ से कि रूह और दिल सरशार है। इश्क की बू है या खुशबू जुल्फ़े यार है। बू उसकी पाकर रूह चाक करती है पहरहन। पाक है वो रूह और जिस्म तेरा तार है। जर्रे की तरह गर्दिश में है ये जां उसके नूर पर। नूर ऐसा नहीं आफताब का जैसा नूरे यार है। यह वही जां है जिसे दिल ढूंढता है हर तरफ। लब पे लब रखे इस वक्त रूबरू वो दिलदार है। आशिकों के दिल पे वो चलाता है नश्तर सदा। जख्म नश्तर का ना देख देख की दवा ये कितनी असरदार है। कौन से दिल को नसीब है दावत वसले यार की। माना दिल मेरा बद है, लेकिन कुत्ता कुचाए दिलदार का है। छिड़की है जब से वहदत की शराब मोइन की जान पर। या खुदा तेरे नाम के नारे की अर्श तक झनकार है। गज़ल तिरानवे। ख्वाजा साहिब फरमाते हैं, यह सच है कि जिस्म दुनिया से जुड़ा है और रूह उस अल्लाह के साथ। इस जिस्म से निकलकर ही रूह अपने असल में समा सकती है। खुदा खुद ही आशिक रूहों को इस दुनिया में भेजता है, फिर माशूक बनकर आशिकों के नाम पर अपने साथ ही इश्क करता है और खुद उन्हें लेने आता है। खलक के साथ है तन, अल्लाह के साथ जां। तन गिरफ्तार ज़मी पे और रूह है सातवें आसमां। तन है निशाना तीरों का, इस जहां के हादसों का। रूह खास तन्हाई में है मालिके कौनो मकां। अंगूठी के ऊपर जड़ा था मोती चमकता हुआ, होकर जुदा वो अंगूठी से हुआ अपने असल में निहा। बुखारात बनकर उठा पानी दरिया से बादल बना, कतरा बनकर फिर गिरा दरिया में हुआ बहरे रवां। गर हवा न गिराती बादल से कतरा दरिया में, वो अनमोल मोती हसीनों के पास फिर होते कहाँ। मोती एक लाकर बाजारे दुनिया में बेच दिया, खुद बना है दलाल वो और खुद ही खरीदार निहा। ए मोइन पर्दे के पीछे देख उस सुल्ताने गैब को, खुद से ही इश्क वो करता बना में आशिका।
गज़ल चौरानवे। अपनी जां में इश्क की आग लगने पर आशिक का चैन करार सब छिन जाता है। इस जुल्म के दर्द से बेचैन होकर वो रहमत के लिए फरियाद करने पर मजबूर हो जाता है, लेकिन सब्र रखने के सिवा उसके पास कोई चारा नहीं होता। आशिक कहता है, लोग समझते हैं कि इश्क ने मुझे दुनिया से वीरान कर दिया, पर इश्क ने नकाब हटाकर मुझे ज़िंदगी की कैद से आज़ाद कर दिया। तेरे इश्क की आग लगी है जब से जामे मेरे मेरे आरामो करार मुझसे सभी दूर हुए। जख्मी है मेरी रगे जां तेरी निगाह से चंग की तरह, कुछ ताज्जुब नहीं गर दिल जुल्म से फरियाद करे। यह दिल तेरी जफा के मैदान में है पड़ा, सब्र बिना चारा कहाँ जब आफत ऐसी आ पड़े। उस शाहे इश्क ने वीरान किया इस शहरे दिल को, लेकिन अंबार खजानों के हैं हर तरफ लगे हुए। खलक कहती है कि यह शहर क्यों वीरान हुआ, यह वीरान ना हुआ बल्कि वो आबाद हुए। एक अरसे से बंधा था जिंदगी की कैद में, दस्ते गैब ने आकर बंद सारे खोल दिए। साकिए बज़्मे खुदाई ने खोला दर मैं खाने का, कि हजारों जाम शराबे वहदत के मुझको दिए। जब से साकी ने हटाया रोशन रुख से नकाब, तूर मेरी हस्ती का हर तरह से बेबुनियाद किया। वो सभी जामे मैं जो मोइन ने थे पिए, प्यास फिर भी मेरी अब तक वो कम ना किए। गज़ल पिचानवे। इस गज़ल में आशिक कहता है कि मैं शराब से मस्त होने वाला नहीं, मुझे तो यार का विसाल ही मस्त कर सकता है। हो सकता है यार से मिलकर उसके लिए तड़प और बढ़ जाए, उसके सामने जाकर मैं बेजुबां हो जाऊं। यार की तलाश करते करते जब आशिक की हस्ती खत्म हो गई तो फिर वह पूछता है, कब तक तेरी तलाश करता रहूं? खुदा कहता है, मुझे दुनिया में कहाँ ढूंढता फिरता है, मैं तो तेरे जिस्म में तेरी जान बनकर रह रहा हूं। अपनी हस्ती के आईने को साफ कर। आशिक जवाब देता है कि मैं तेरे इश्क में इस जहान से रुसवा होना चाहता हूं, इस फानी दुनिया से ऊपर उठना चाहता हूं। दो जहान की दौलत मेरे लिए मिट्टी है, क्योंकि मेरी रूह तेरी खुशबू से सराबोर है।
मैं नहीं वो रिंद कि हो जाऊं पीकर सरगरां, गर लब पे लब रख दे वो, हो जाए मस्त मेरी दिलो जां। बांसुरी की तरह उसके हिज्र में मैंने खींचा है दम, बढ़ गई आहोजारी जब लबों को उसके चूमा। मस्त हूं इस वक्त ना पूछ तू साकी की अदा, होश जब होगा तो करूंगा अपना अफसाना बयां। कहता था देखूंगा जब उसे, हाले दिल करूंगा बयां, यह ना था मालूम उसके सामने हो जाऊंगा बेजुबां। दोस्ती है दरिया से मुश्किल, मेरी तो कश्ती ही डूब गई, पार कर देना मुझे हैरत के भंवर से ए खुदा। बेनिशा मैं हो गया उस बेनिशा की तलाश में, काश आखिरत में भी रहूं उस बेनिशा में बेनिशा। पूछा उससे कब तक खाक छानता फिरूं जहां की तेरे लिए, तेरी जुस्तजू में कब तक फंसा रहूं मैं उलझनों के दरमियां। बोले वो क्या ढूंढता फिरता है जहां में, खुद में देख, जहां बनकर जिस्म में तेरे हूं जाहिर और निहा। आईनाए हस्ती को अपनी मांझ कर चमका दे तू, कि छुपा हूं बेशक लेकिन जाहिर रहता हूं हर लम्हा। आकबत के सिलसिले में देना जाहिद मशवरा, चाहता हूं इश्क में हो जाऊं मैं रुसवाए जहां। जन्नत में दीदारे यार की उम्मीद के खातिर, खुदा की कसम रहना चाहता हूं हर दम खुल दे जिना। तू ही जाने फानी दुनिया की तंगी से पार कब जाऊंगा, चाहता हूं रहूं अंदर मैं फिजाएं लामकां। दो जहां की दौलत मेरी जान के दामन पर एक मुट्ठी गर्द है, चाहता है दिल की हो आज़ाद कैदे खाकदा से। खाक का ज़र्रा हूं पर है दोस्ती आफताब से, अपने कदमों को उठा कर जाऊं मैं ऊंचे आसमां। मोइन की रूह सराबोर है तेरी खुशबू से, चाहता हूं सर से पांव तक हो पाके रूह मेरी जान। गज़ल छियानवे। खुदा का साया हमेशा आशिक के सिर पर होता है। जिंदगी के हादसों में उसकी रहमत ही आशिक को निजात दिलाती है। खुदा की खिदमत से आशिक को रूहानी बुलंदी पर पहुंचने की नेमत मिलती है। इसीलिए वो अपने शाह के सामने अयाज जैसा बनकर रहना चाहता है। आप कहते हैं कि बंदा जब तक हस्ती की कैद में है और उसमें सब्र से ज्यादा हवस है तो कुछ भी हासिल नहीं होता। जब खुदा अपना जलवा दिखाता है तो यह जिस्म गैरत के जंग से साफ हो जाता है और हकीकत सामने आ जाती है।
गज़ल के आखिर में आप कहते हैं कि इश्क की राह पर कदम बढ़ाते हुए रास्ते की दूरी और ढलती उम्र आशिक को बेचैन कर देती है। इश्क की आग में उसकी जान और जहान जल चुके हैं। वह खुदा से फरियाद करता है, कभी तो तू मुझ पर रहमो करम करेगा। एक निगाहे नाज जो डाली शाहे दिल नवाज ने मुझ पर, कि सर्वे नाज का साया हमारे सिर पे हुआ। है तू वो हुमा जिसके साए में थे हम सब पहले, हजार शुक्र है कि फिर साया तूने मुझ पे डाल दिया। दिल मेरा जब कभी ज़माने के हादसों से दुखी हुआ, तेरी रहमत का सौ बार फिर हकदार हुआ। बुलंद मुकाम पर पहुंचने की मिली है नेमत मुझे, क्या खूब है कि तेरी खिदमत से ही यह फ़ायदा हुआ। मिल जाए दौलत मुझको भी कुछ ए आखिरत के शाह, दे रुतबा मुझे भी जो हो अयाज के जैसा। इस जहां से गैब की तरफ जब से रुख मैंने किया, दुल्हने आसमां की आती हैं पेशवाई के लिए। कैसे बनी यह कायनात राज मैं सुनाता हूँ तुझे, कि अहले राज ने है मुझसे ये राज़े इश्क कहा। जहां में जब तक तू कैदे हस्ती में है गिरफ्तार, तू मेरे दीदार का उसी तरह तालिब है जैसे मेरा नाज करना। फ़ायदा किस तरह उसकी दुकान से हासिल हो, हवस ज़्यादा हो सब्र से तो फिर फ़ायदा क्या। बैठा हूँ इंतज़ार में कि कब पर्दाए जलाल उठे, खोल दे गैब के हाथों से वो दर रसाई का। जां जब जलवा दिखाए धुल जाए जंग बदन का, इस खाकी जिसमें हकीकत तेरी हो जाए जलवा नुमा। वफा क्या उम्र में ढूंढूं कि जो सांस लेता हूँ, वो लौट कर नहीं आती, ऐसी है उम्र वफा। हर एक सांस से कदम बढ़ाता हूँ मैं, क्या करूँ उम्र कम हुई जाती है, दूर है अभी रास्ता। हैरत है कि जां और जहां की दौलत लुटी जाती है, मिटता है गम एक तो हो जाता है दूजा पैदा। सुना है मैंने कि जले हुए को भी तू सवार देता है, गर ये सच है तो मैं जल चुका हूँ मुझको बना। नेकी जो खत्म हुई तो हुआ करम वाजिब, जैसे हर नमाज में फातिया से फ़ायदा मिलता है। गर आसमां ना दे साथ तो रुक कर मोइन खुदा की तरफ, कभी तो मोहब्बत की नज़र वो कारसाज मुझ पर इनायत करे।
गज़ल सत्तानवे। कायनात की शुरुआत से खुदा ने हर रूह में इश्क का जो जादू फूका था, उसका फसाना कयामत तक कायम रहेगा। इंसान अगर अपनी रूह की आंख से उस नूर को देखे तो उसका नूर किसी से छुपा नहीं। माशूक शमा है तो आशिक परवाना। उसके बिना आशिक का इस वीराने दिल में रहना मुश्किल हो जाता है। ख्वाजा साहिब कहते हैं कि जब से मैं यार का दोस्त बना हूँ, मैं दुनिया से बेगाना हो गया हूँ। आशिकों में शराबे इश्क का पैमाना हूँ, उस परी को देखकर मैं दीवाना हूँ। अज़ल के रोज़ कहा, जो कान में जादुई लफ्ज़ों से कयामत तक सबकी ज़ुबां पर वही अफसाना हूँ। बोला मैं चेहरा दिखा, उसने कहा देखना है क्या हुस्न मेरा, गर देखने की आंख है तो मैं छुपा नहीं हूँ। जब से देखा है बुत में हुस्न बुतगर को मैंने, दर पे बुत खाने के रखे हुए सर खुद से बेगाना हूँ। हुस्न उसका खींचता है मुझको खुद अपनी तरफ, जैसे वो रोशन शमा हो और मैं परवाना हूँ। इस वीराने दिल में ठहरना कब तक है मुमकिन कि जब शाहे दो जहां का मैं हम खाना हूँ। टूटे दिल को कहा मैंने, तू कहाँ और वो कहाँ, बोला वो खजाना है मेरा और मैं वीराना हूँ। जिस्म दरिया दिल सीपी और दिलबर को मोती समझा था मैं, पर नहीं वो है दरिया मैं तो एक दाना हूँ। जिस्म हुआ दिल, दिल हुआ जां और तू है दिलबरे रूह, न दिल न बदन न जाने जा हूँ, मैं तो सिर्फ आशिक हूँ। दरमियाँ मेरे और मेरे साकी के पड़े हैं पर्दे सौ हज़ार, चाक हो जाते हैं एक नारे से मेरे, मैं वो मस्ताना हूँ। जब से मोइन अपने दोस्त का आशना हुआ, दूसरों के दरमियाँ अब मैं बेगाना हुआ। गज़ल अट्ठानवे। इस गज़ल में नसीहत दी गई है कि खाकी जिस्म की हद खाक है और आसमानी रूह की हद आसमान। नौवें आसमान की बुलंदी को छूने के लिए तुझे इश्क की आग में जलकर पाक होने की ज़रूरत है। इश्क की घाटियों को पार करने के लिए गफलत छोड़कर सचेत होना लाजमी है। जिस्म गर है मिट्टी, इसको खाक होना चाहिए। रूह है आसमानी तो उसे आसमां में रहना चाहिए। चाहता है इश्क की आग में तू जलना अगर, खोटे सोने की तरह जलकर पाक होना चाहिए।
इश्क की राह में पड़ी वादियों को तू कर ले पार, कब तक रहेगा सुस्त, तुझे चुस्त रहना चाहिए। मौत के इस तीर से कब तक बचेगा तू ए दिल, मुर्दे की मिसाल पिंजरे में कैद रहना चाहिए। ए मोइन, गर चाहे कि फलक के पार जा पहुँचे, रब की रकाब में तुझे फिर खुद ही बंधना चाहिए। गज़ल निन्यानवे। इस गज़ल में आशिक को ताकीद की गई है कि उसके जिस्म की चट्टान में ही आबे हयात छुपा है, उसकी हस्ती में ही यह अमृत छुपा है। फिर भी वह ऐसे तड़प रहा है जैसे मछली समंदर में। यह रूह जिस्म में कैद होकर तड़पती है, अपने वतन की याद में रात दिन रोती है। इश्क की आग के कारण आशिक मछली की तरह तवे पर भुना जाता है। गज़ल के आखिर में आशिक के लिए पैगाम है कि उसका दिल ही खुदा का आईना है जो खुदा के नूर से रोशन होगा। जिस्म की चट्टान में यह चश्माए दिल है छुपा, तोड़ दे इस पत्थर की चट्टान को तेशा उठा। है छुपा आबे हयात तेरी हस्ती के अंधेरे में, बन के मछली आबे हयात में खुद को दे बहा। गम यह कैसा है कि मछली तड़प रही है समंदर में, बावजूद इसके कि दिल दरिया की तह में है डूबा। भुना जा रहा हूँ तवे पर मछली की तरह, वजह आतिशे इश्क है जो दिल में है छुपा। जल रहा है दिल मेरा सीने के अंदर रात दिन, जैसे हिजरे यार में शमा जलती रहती है लगन से। जले चिराग मध्यम सा जैसे बीमारों के सिरहाने, ना कि जैसे शमा अंजुमन में देती है जिया। बुलबुले जां रो रही है कैद में इस जिस्म की, जैसे गा रही हो नगमे दर्द भरे चमन के परिंदों के लिए। जब से बागे वसल से आई है कैदे जुदाई में, रोती है वो अपने वतन की याद में सुबहों मसा। ए बुलबुल, महफिले दुनिया में कब तक रोती रहेगी, तोड़कर हक की मदद से हो इस पिंजरे से जुदा। चाक दामन से यूसुफ की जुदाई का पाया दुख याकूब ने, आखिर में पैगाम वसल का उसके पैरहन से ही याकूब को मिला।
जब खुदा का आईना है तू, फिर नफ़ा नुकसान ना देख, देख उसका हुस्न आईनाए दिल में और हैरत में आ। या खुदा, जब मोइन मिस्कीन का दिल आईना है तेरा, खुद के आईने को कर रोशन तू अपने नूर से। गज़ल सौ। इस गज़ल में ख्वाजा साहिब फरमा रहे हैं कि कायनात का ज़र्रा ज़र्रा खुदा की सिफत कर रहा है। इस कायनात में आने से पहले ही हर एक की किस्मत तय हो जाती है। खुदा की नेमतों का शुक्राना मुश्किल है। उसकी तारीफ़ चाहे कितनी भी की जाए, लेकिन उसकी शान और रुतबा लाबयान है। तारीफ़ तेरी बार बार कर रही चमन में बुलबुले जां, गीत तेरे गा रहा है बागे दिल में मुर्गे जां। आफताब बन नूर तेरा जब से हुआ ज़ाहिर जहां में, ज़ाहिरो बातिन के ज़र्रे ज़र्रे करते हैं सिफत तेरी बयां। मेरी किस्मत का कुर्रा जब अज़ल के दिन डाला गया, राज खुला तो मिली नियामत तेरी तारीफ़ की अपने जिस्मो जां में। तेरी इन नेमतों का शुक्राना मुश्किल है, ज़ुबां काबिल नहीं इतनी, फिर भी करे तेरी सिफत बयां। तेरी कुर्बत के महल में गर तेरी तारीफ़ को इतना ऊंचा मकाम ना मिलता, तो कुरान के अल्फाज की शुरुआत तेरी तारीफ़ से कैसे होती। तेरी तारीफ़ करने वाले अगर आसमां और ज़मीं एक कर दें, तो भी तेरी शान और रुतबा ना कर पाएं बयां। मोइन मिस्की गूंगा हुआ तारीफ़ करने से रहा है, यही बेहतर करूं तारीफ़ तेरी बेज़ुबां। गज़ल 101। खुदा का खेल कितना अजीब है। कभी कहता है कि राज जाहिर ना कर, और कभी कहता है कि बेखौफ होकर सारे राज बता दे, और अगर कोई सुनने को तैयार ना भी हो तो भी दरो दीवार से कह दे। मैं नहीं कहता अनल हक, यार कहता है कि कह, जब नहीं कहता हूं मैं, दिलदार कहता है कि कह। पहले तो कहता था वो, ताकीद करता था ना कह, फिर ना जाने किस लिए इस बार कहता है कि कह।
जो ना कहना चाहिए था इबादत गुजारों के सामने, बेतहाशा बरसरे बाजार कहता है कि कह। हिम्मत नहीं कि राज मंसूर का छुपाऊं मैं, क्या करूं जब फांसी का फंदा कहता है कि कह। मैंने पूछा इस जहां में राज़े दिल किससे कहूं, महरमे दिल ही नहीं जब दरो दीवार कहते हैं कि कह। दिल पर झंडा गाड़ दिया आतिशे इश्क ने ऐसा कि मूसा ने कहा था यार कहता है कि कह। मैंने पूछा मैं नहीं वैसा तो मेरी खाक में है क्यों चमक, चाहता हूं ना कहूं यह राज यार कहता है कि कह। ऐ सबा तुझसे वो पूछे क्या मोइन कुछ कहता भी था, दूर करने को दुई गम ख्वार कहता है कि कह। गज़ल 102। इस गज़ल में ख्वाजा साहिब फरमाते हैं कि खुदा का नूर ज़ाहिर होने पर रूह जिस्म का पिंजरा तोड़कर आज़ाद हो गई। दिलबर के इश्क ने आशिक की लोक लाज खत्म कर दी। आशिक खुदा से फरियाद करता है कि तू मेरा सहारा बन, मैंने दुनिया के सारे आसरों को छोड़ दिया है। नूर की आई रोशनी तूरे दिल पारा पारा हुआ, तोड़कर मिट्टी का पिंजरा मुर्गे जां आज़ाद हुआ। रब ने रखी आबो गिल पर तेरी बुनियादे वजूद, खाके जिस्म की हद से गुजर हैरान उस गुलकारा पे हो। ये सात सितारे दुनिया के आसमां पर चमक रहे हैं, नूरे जां गर चाहे तू इन तारों के ऊपर तारा हो। गर चाहे हो कम खुमारी तो जामे शराब की तलब ना कर, तोड़ दे जामो मीना मैं खाने से बाहर हो। बदनाम गली में दिलबर से हुई है मोहब्बत मेरी, गर मेरा खिरकाए इज्जत हजार पारा हो तो हो। तू कहे कि बेसहारा हो तो सहारा मैं बनूं, या खुदा अब मैं बेसहारा हूँ तू मेरा चारा हो। ए मोइन दुनिया के झूले में कब तक बच्चों की तरह रहेगा, बिस्तर ये खाकी लपेट हिंडोले यार में तू सवारा हो। गज़ल 103।
इस गज़ल में ख्वाजा साहिब ने खुदा की मेहर का जिक्र किया है कि मैं तो नकारा था, तेरी रहमत की निगाह ने मुझे काबिल बना दिया। जिस तरह सूरज की रोशनी अंधेरे को दूर करती है, वैसे ही तूने मेरे लोहे के आईने में अपना नूर रखकर इसे रोशन कर दिया। मेरे जिस्म के रोम रोम में तेरा ही नूर जाहिर है। आखिर में ख्वाजा साहिब कहते हैं कि अपनी पहचान पाने के लिए कसरत से वहदत में आना लाजमी है। जिस्म मेरा आईना बनकर तेरा जलवा हुआ, गर न था काबिल मैं, नज़रों ने तेरी काबिल किया। तू है खुर्शीद और मैं आईना लोहे का हूँ, रूबरू होकर तेरे चांद की तरह रोशन हुआ। रुख पे अपने तेरा ही हुस्न लिए फिरता हूँ मैं, ज़र्रे ज़र्रे में जिस्म के तू है ज़ाहिर हुआ। पूछा मैंने अपना पता बता, कहा उसने खुद को मिटा, फिर देख कि दर पे कौन है तेरे खड़ा। छोड़ कसरत ए मोइन, वहदत में कर अपना मकाम, कि खुदा ने सिर पे तेरे ताजे इज्जत रख दिया। गज़ल 104। इस गज़ल में खुदा खुद रब्बी राज बयान कर रहा है। आशिक को अंधेरे से बाहर निकलकर खुदा के नूर को देखने की ताकीद कर रहा है। यह राज खामोश होकर दिल की गहराइयों में सुना जा सकता है। जब आशिक शिकायत करता है कि मैं दर्द दिल से फरियाद कर रहा हूँ, तो मुझे हमेशा यही जवाब मिलता है कि पहले मेरी बात सुन, फिर तेरा दर्द भी सुनूंगा। गज़ल के आखिर में ख्वाजा साहिब कहते हैं कि वहदत की मैं पीकर ही मैं अपना हाले दिल बयान कर सकता हूँ। इधर आ, बात औ अदना की मेरी ज़ुबान से सुन, राज है तू खुद खुदा का, मेरी ज़ुबान से यह राज सुन। बयां करता हूँ वहदत का राज, यकीन अगर तू नहीं करता, खोल कान अपने और दिल की गहराई से सुन। उठा दे नूर से जुल्मत, हटा दे राह से कसरत, फिर छुपा वहदत का राज अपनी जान से सुन। क्या पूछे तू मोहब्बत आशिकों की और नाज माशूकों के, जुबां को कर दे खामोश सौसन की तरह, फिर अपनी मुर्गे जां से सुन। दर्दे दिल से जब फरियाद करता हूँ, दुनिया की खबर नहीं रहती, चेहरा ज़मीं पर मलता हूँ कि दर्द मेरे दिलो जां का तू सुन।
जवाब आता है उस दुनिया से मेरे कान में हरदम, सुनूंगा बात तेरी भी, अभी तू मेरा राज सुन। शराबे लाफानी तू साकी के होठों से पी मोइन, आशिकों के दर्द फिर खूबसूरत लाल लबों से सुन। गज़ल 105। खुदी को फना करके ही रूहानी सफ़र तय किया जा सकता है। समंदर से उठा कतरा चाहे आसमान में जा पहुंचे, आखिर वह समंदर में ही समाता है, यानी अपने असल में समाता है। इसीलिए इंसान को हक का इल्म पाने के लिए, रब्बी राज़ों को जानने के लिए रहबर की अगुवाई में आना होगा। फिर दुनिया की जंजीरों से आज़ाद होकर जिस रास्ते से यहाँ आया उसी रास्ते पर कदम मोड़ने होंगे। पाँव से जूता अलग कर अर्श की ओर हो रवां, उस जगह जिसकी कोई हद नहीं, बेजान होकर हो जा रवां। ए कतरा, हालांकि तू है समंदर से जुदा, मगर तेरी हस्ती समंदर है। आसमां तक सर उठा ले, फिर भी हो तू दरिया में रवां। जाहिदों का मुर्गे दिल परवाज भरे जन्नत तक की, पार कर तू कायनात का गुंबद ए दिले नादां। गंदे कीड़े की तरह कब तक भरे उड़ान तू, बालों पर रखता है तो उड़कर पहुंच जा आसमां। छुपे राजों को तू पा, वरना कब तक ढूंढेगा मुझे, तू रातों को राहे दिल से आ मेरे यहाँ। ए बेअदब मिस्कीन, अपने आमाल में क्या ढूंढता है, इल्मे हक गर चाहे तो जा मदरसे आसमां। मेरी तरफ जब आएगा तू, रहनुमा बनूंगा तेरा, राह में ना ले साथ किसी को, मेरी ओर हो रवां। ए मोइन, दुनिया के बंधन एक एक करके तोड़ दे, जिस राह से आया है तू, हो उसी पर फिर से रवां। गज़ल 106। इस गज़ल में आशिक अपने माशूक से कहता है कि जब से तेरा ख्याल दिल में बसा है, मुझे अपने अंदर तेरा ही जलवा दिखाई देता है। मुझे जुदाई का दर्द मंजूर है, क्योंकि इसी के ज़रिए तुझसे विसाल हो सकता है। लेकिन अर्श की बुलंदी पर पहुंचने का यह मकसद तेरी रहमत से ही मुमकिन है। आईनाए जां में मेरी आया नज़र तेरा ख्याल, दिल से उठ गई दुनिया, बस रह गया तेरा जमाल। हिज्र का गम मुझे आज ही खरीदना मंजूर है, कि हासिल इस फ़ायदे से हो मुझे तेरा विसाल।
मेरे मकसद का महल है अरशे बरी से बुलंद, पंखों से तेरे इसीलिए लिपटा हूँ चींटी की मिसाल। हो नहीं सकता खुद से मुकम्मल हरगिज़ ये कमाल, अपने तरीकों से बाज आ जाना ही है तेरा कमाल। हक के आशिक मोइन को बिठाते हैं विसाल के सदरे मकाम पर, सच्चे आशिक की जगह हो ना कभी पिछली कतार। गज़ल 107। ख्वाजा साहिब फरमाते हैं कि अगर जिस्म का रोम रोम आंख बन जाए फिर भी खुदा के नूर की झलक सह पाना मुश्किल है। उसके नूर का दीदार रूह की आंख से ही किया जा सकता है। खुदा का राज जानने के लिए इस जिस्मानी हस्ती से ऊपर उठना होगा। ख्वाजा साहिब अपनी इस गज़ल में खुदा का राज, उसकी वहदत का करिश्मा बयान करते हुए कहते हैं कि मंसूर के अंदर बैठा वो खुदा ही अनल हक के नारे लगा रहा था। मोमिन काफिर सभी खुदा के नूर से जुड़े हैं। खुद ही उसने इंसान को अपना आईना बनाया है। उसने ही कायनात शुरू होने से पहले रूहों के साथ इश्क का इकरार किया था। दिल पे मेरे आई झलक उसके रुखसार से, ज़र्रा ज़र्रा हो गई मेरी हस्ती फिर नूरे यार से। जिस्म के ज़र्रे मेरे एक से हजार हुए, फिर भी नज़र न आई एक परछाई भी उसके रुखसार से। झेल पाती है कहाँ हुस्न के जलवे ये आंख, दीदार उसका कर तू अपने चश्माए दिल से। इश्क बागे जां है, मेवा है इसका वस्ल हमेशा का, गर वस्ल का फल ना चाहे तू वो खुद देगा प्यार से। आबो गिल से गुजर चल दिलो जां के महल की ओर तू, देख करीब कितना है तू अल्लाह के असरार से। अमल और सिफत से गुजरा जो आशिक मार्फत की राह से, है आकिल वो पर गाफिल दूर है इस राज से। हुस्ने खुदा के जलवे देख हर हसी रूह में, हर चीज़ पर जाहिर है हुस्न नूरे यार से। जब अनल हक था ज़ुबां पर, खुद में था मंसूर कब, सूली पर आवाज़ आती थी ज़ुबाने यार से। कहते हैं यार का यार ही कब तक रहेगा अपना यार, नहीं नहीं अपना ही यार रहे, पहचान खुद को उस यार से।
नेक और बद से भरी है दुनिया, सब इसी के जलवे हैं। मोमिन और काफिर जुड़े हैं सभी नूरो नार से। खुद को देखने के लिए उसने इंसान को आईना बनाया, फिर खुद ही करे उथल पुथल हैरान हूँ उसके काज से। एक शोला काफ़ी है इस तन की जुल्मत के लिए, रोशनी बख्शी उसे वाकिफ है जो असरार से। अदम के अंधेरे में तेरे नूर का शोला चमका, हर दिल में जान आई अल्लाह का इकरार करने से। हुस्न तेरा जाहिर होता है दर पर्दा आशिकों पर, जिस पे रब की हो नज़र वो फिरे क्यों इकरार से। राज अज़ल का कह दिया एक ही गज़ल में मिस्कीन मोइन ने, राज वो लाफानी सुनिए लिबासे गुफ्तार से। गज़ल 108। इंसान और ये दो जहां खुदा के नूर से जाहिर हुए हैं। खुदा के सामने इनकी हस्ती वैसे ही है जैसे ज़र्रा सूरज के सामने, लेकिन जब तक दिल वहदत के समंदर में नहीं डूबता उस राज से अनजान रहता है। खुदा के इश्क और नूर से इंसान फ़ानी हस्ती की कैद से आज़ाद हो सकता है, लेकिन अक्लमंद लोग यह बात नहीं समझते। वो इस बात से गाफिल हैं कि खुदा की रूह इंसान में चमक रही है। खुदा ने ही इस जहां को इश्क की दौलत बख्शी है, इसलिए इस फ़ानी दुनिया का फ़िक्र नहीं करना चाहिए। बेगुमा हस्ती मेरी इशारा है खुदा के नूर का, ये दो जहां कतरा है उसकी मेहर के समंदर का। आफताब के सामने ज़र्रे की क्या हैसियत कि उसका वजूद चमकता है साए के पहलू में। सीप का मोती हथेली पर रख कर पैदा नहीं होता, जब तक दिल ना डूबे उसकी वहदत के समंदर में। दिल के आईने में अपना हुस्न दिखलाता है दोस्त, तेरे जिस्म की मिट्टी ही है तेरी आंखों के पर्दे में। तू कहाँ है शोलाए इश्क, आकी डालूं अपने में जां, हो जाऊं फिर हस्ती के अंधेरे से आज़ाद मैं। कहाँ है समझ आकिलों को कि फना में है बका, छुपा है उनका नफ़ा अक्ल के नुकसान में। हुमा को परवाह कहाँ मकड़ियों के जाल की, मक्खियाँ ही फंसती हैं उसके ताने बाने में।
कैदे जिस्म से हो जुदा जाने जा, फिर देख तू, अर्श से भी और ऊपर परवाज़ है रूह में। खास अपनी रूह से इंसान में चमका है वो, वरना आदम के लिए क्यों झुकते फरिश्ते सजदे में। दुनिया का खजाना इश्क के ख़जाने से ही मिलता है, फिर भी कुछ ना हासिल कर सके दुनिया के ख़जाने में। ना दुनिया होगी ना हम होंगे, गम ना कर तू ए मोइन, गम कहाँ तक खाऊं दुनिया के होने ना होने में। गज़ल 112। ख्वाजा साहिब इलाही इश्क बयान करते हुए फरमाते हैं कि आशिक को बेआरामी और दुख दर्द की सौगात इश्क की तरफ से मिलती है, लेकिन जिसके दिल में वो अपना जलवा दिखाता है वह महबूब के जुल्म से उफ तक नहीं करता। रहमत के दरिया से उठने वाली मौजों के मोतियों को वो अपने दिल की डोरी में पिरो लेता है। ख्वाजा साहिब कहते हैं कि इश्क की शराब पीकर मैं तो अज़ल से ही मतवाला होकर आया हूँ। इश्क ने अपना मज़ा जिस जां को चखाया, आराम गया उसका, पड़ा कहर का साया। सैकड़ों बंद से भी तू इसे कैद नहीं रख सकता कि ये परिंदा तेरी जुल्फ के जाल से उड़ान भर के है आया। पहले कदम से ही गर सालिक ने ना पाई सही राह, रास्ता तो बहुत तय किया पर मंजिल पे ना पहुंच पाया। महबूब की जफा और जुल्म से उफ नहीं करती है वो आंख, जिसे हुस्न अपना उसने बागे जां में है दिखाया। बादे सबा जब आई खिल उठा रूह का गुंचा, मानो सुबह ने तेरे चेहरे से नकाब है हटाया। महरम नहीं है जब कोई तो कैसे लाऊं जुबां पे वो नुक्ता जो इश्क की जुबां ने मुझे है सुनाया। सौ बार दरियाए रहमत से उठी मौजें मोहब्बत की, इन मौजों के मोती को जां की डोरी में है पिरोया। क्या जाने तू कि जन्नत में बिखरे ये मोती हैं क्या, टपका हुआ अश्क है तेरी आंखों से जो आया। होकर मतवाला मोइन आया है बज़्मे अज़ल से, कि हक ने शराबे इश्क का था जाम पिलाया।
गज़ल 113। इस गज़ल में आशिक को ताकीद की गई है कि अगर तू दिल की आंख से देखे तभी कायनात में खुदा का नूर दिखाई देगा। खुदी को मिटा तभी तुझे अपनी पहचान होगी। अपने अंदर गोता लगा, तुझे वहदत के मोती हासिल होंगे। तू फरिश्तों की तरह खुदा के हुक्म को मान, शैतान की तरह हुक्म अदूली ना कर। अगर तू दुनिया से ऊपर उठ जाए तो तुझे खुदा की नज़दीकी हासिल होगी। तुझे खाकी जिस्म से निकलने पर रब्बी नूर दिखाई देगा। दरवेशों की सोहबत में यकीन से बैठ, तुझे इश्क की मय और उनकी गुफ्तगू नसीब होगी। हकीकत की नज़र से गर तू अपने जिस्मों जां देखे तो हर एक चीज़ के वजूद का सबब तू खुद देखे। तेरी तिनके सी यह हस्ती मिसाले आतिशे मूसा बन जाए, जो दूर कर दे सर से खुदी की जुल्मत, नूर तू खुद में अयां देखे। तहे दरियाए वहदत से गर लाए इश्क का मोती, छुपा रखी है उसमें खुदा ने जो दौलत, वो तू अयां देखे। करे जी जान से कोशिश तो इश्क के महल तक पहुंचे, फिर अपने पांव तले तख्तो ताज दो जहां का तू देखे। फरिश्तों की तरह यार के जमाले रुखसार में खोजा, ना कि इबलीस की तरह जो सजदे में उसको बदगुमा देखे। जहां की पस्ती और बुराई से सलामत बाहर निकल आ तू, तो दना से तदल्ला की बुलंदी की तरफ खुद को रवां देखे। इस खाके घर से बाहर आ कि देखे नूर मौला का, तू कब तक अपने घर का सुर्ख नीला शीशा देखे। गर आईनाए दिल को जुल्मत से साफ रखे तू, खुदा के हुस्न का जलवा तू अपने में ही अयां देखे। गर नज़र को बंद करे दुनिया से, आंख दिल की खोले, अपने यार की हस्ती रगे जां में रवां देखे। आ फ़कीरों की महफिल में कि खुदी है दौलतमंदों में, फिर खुद को पहचाने अपनी नेकी का नतीजा देखे। यकीन से मोइन की मजलिसे रिंदा में आकर बैठ, कि गुफ्तगू सुने और मैं को चश्मे जां से देखे। गज़ल 114।
इस गज़ल में ख्वाजा साहिब ने इंसान को नसीहत दी है कि इश्क का मोती उसके दिल के दरिया में है, इसलिए बाहर भटकना छोड़ दे और अपने अंदर उस कस्तूरी की खुशबू को खोज। इस जिस्म की कैद में आराम ना कर, अपने वतन की ओर उड़ान भर। तू इश्क के बाग की बुलबुल बनकर अपने वतन को लौट जा। फानी दुनिया से नाता तोड़कर यार को अपने अंदर ढूंढ, क्योंकि दुनिया और यार दोनों का गुजारा एक जगह नहीं हो सकता। इश्क का मोती गर चश्माए दिल तेरा चाहे, दिल को दरिया बना गर तू मोती अदन का चाहे। क्यों फिरे बिया बानों में तातारी हिरण की तरह तू, सूंघ उसकी जुल्फ को गर मुश्क खुतन की चाहे। इश्क का बाज है तू कैद में आराम ना कर, उड़ उसी बाज की तरह गर वतन अपना तू चाहे। मीठी जुबां वाले से मैंने एक नुक्ता जो पूछा, बोला कुरान से ले नुक्ताए हुनर जो चाहे। अर्श पर ढूंढूं उसे कि यार मेरा है कहाँ, बोला हूँ साथ तेरे दिन रात मिलना तू अगर चाहे। उसने पर्दे को उठाया, कहा नज़दीक तो आ, थाम ले जामे शराब गर शर्म छोड़ना चाहे। थाम डोरी अनल हक की गर चाहे राहे बका, क्यों फानी दुनिया की सूली और फंदा तू चाहे। ए पाक परिंदे बन जा बागे इश्क की बुलबुल, अगर नज़ारा गुलो चमन का तू देखना चाहे। घर से गैरों को अलग कर ढूंढ यार को ए मोइन, नामुमकिन है कि रहें दोनों एक साथ गर तू चाहे। गज़ल 115। इस गज़ल में आशिक ने अपने दिल की बात जाहिर की है कि जब माशूक अपना जलवा जाहिर करेगा तो मेरी हस्ती मिट जाएगी। माशूक शमा है जिसके हुस्न पर आशिक पतंगा अपनी जान कुर्बान कर देता है। विसाल की तमन्ना में आशिक इश्क की आग और जुदाई के जख्म सहने को तैयार है। जब से दिल में महबूब का इश्क पैदा हुआ, दुखों की फौज ने चारों तरफ से हमला बोल दिया। आशिक ने अपना दिल महबूब के हवाले कर दिया है, अब वो जैसा चाहे वैसा करे। फिर आशिक कहता है कि मैं अपने इश्क का राज तुझे ही बताना चाहता हूँ, तुझसे बेहतर इसे कोई समझ नहीं पाएगा। अपनी नज़र से तूने मुझे इतनी इज्जत बख्शी है, ए खुदा तेरी मेहर मुझ पर कायम रहे।
जब तू अपने जमाल से अंदरूनी पर्दे उतार देगा, तेरे ज़ुहूर से मेरा वजूद मिट जाएगा। तेरा नूरे हुस्न शमा के रुख पर है चमका, बुरा ना कह पतंगों को करें जो जान फिदा। निशा मेहरो मोहब्बत के मेरे दिल से मिट नहीं सकते, कि सोज़े इश्क से पिघल जाए मोम जिस्म का मेरा। इश्क में तेरे सह रहा हूँ ज़ख्म जुदाई का चंग की तरह, है आरज़ू यही कि मुझे तू वसल की इज्जत बख्शना। दर्द और बलाओं की फ़ौज ने कतारों में पहरा लगाया, जब से तूने दिल पे मेरे इश्क का झंडा लहराया। यह दिल है मेरा जो आईने के सूरत में तेरे हाथ में है, कि तू इसे गेंद की तरह हर तरफ है फेंकता। दुनिया की चीज़ें जब ज़ाहिर और अयां की सूरत में हैं, अब तू चाहे दिल को आईना बनाए या गेंद का खेल बच्चों का। हर आईने में तू अपना अक्से जमाल खुद देखे, काश अपनी तजल्ली से डाले दिल पर ज़िया। तेरे सिवा न किसी से मैं राज दिल का कहूँ, तू राज सुन कि तू बेहतर है राजदार मेरा। रमज़े इश्क मेरा दिल कहता है तुझी से, नहीं है तुझसा कोई हमदम और हम आवाज़ मेरा। मोइन को तूने एक ही नज़र में खाक से उठाया है, उम्मीद है तू उसको नज़र से अब नहीं गिराएगा। गज़ल 116। गज़ल के हर शेर की पहली पंक्ति एक सच बयान करती है और दूसरी पंक्ति में एक सवाल किया गया है। सवाल में ही जवाब छुपा है। इस गज़ल के सभी शेरों में खुदा के ज़ाहिर और गुप्त होने का राज बताया गया है। आखिरी शेर में खुदा बंदे से कहता है, तू मेरी खोज अपनी जां में कर, फिर पता चलेगा कि तेरे अंदर कौन छुपा है। आंखों में ज़ाहिर जो है, बातिन में छिपा वो कौन है। जो ना आए समझ में, आखिर वो ज़ाहिर कौन है। खल्क में सिफत हर चीज़ की ज़ाहिर हुई, सिफत की हद से जो बाहर है बयां वो कौन है। तू हर हकीकत खलक में जलवागर है, फिर मुख्तलिफ सूरत लिबासों में जो ज़ाहिर वो कौन है।
ना खबर रखे बदन, ना जां को कोई असर हो, फिर भी रूह की तरह है जो ज़ाहिर और निहा, वो कौन है। जब रगे जां में रवा है शहदो शीर की तरह तू, मेरी शीरी जां में है जो हमराए जां, वो कौन है। कुरान में है तूने कहा कि इस जहां में मैं बेजुबां करता हूँ बात, बगैर कान सुनता हूँ, फिर सुनता बोलता है जो कान और जुबां से, वो कौन है। जहां के ज़र्रे ज़र्रे में है तेरे निशान के पते, बावजूद इन पतों का वो बेनिशां कौन है। हिज्र के गम में आशिकों का दर्दमंद भी तू है, फिर वसल में पाए आराम जिससे आशिक, वो कौन है। छह रुखी दुनिया है तेरे अक्से चेहरे का रोशन चिराग, इससे परे जहां रोशन है जिससे, वो आखिर कौन है। जुस्तजू में तेरी हर दम फिरता हूँ दीवाना सा, हैरान हूँ साथ मेरे है जो रवां, वो कौन है। बोले वो कब तक फिरोगे हर तरफ ए मोइन, ढूंढो खुद में तब जानो कि बेनिशां वो कौन है। गज़ल 117। इस गज़ल में बताया गया है कि अगर इंसान अपने दिल को पाक कर ले तो उसमें खुदा का हुस्न दिखाई देगा। दिल को पाक करने के लिए इश्क की आग में जलना पड़ता है। इंसान को ताकीद की जा रही है कि इस दुनिया के ताने बाने से निकल, तू दुनिया के नफ़े नुकसान का हिसाब किताब नहीं लगा सकता। रूह शुरू से ही इस जिस्म की पाबंद नहीं है। इश्क इंसान की बुनियाद है, इसीलिए इश्क की सदा उसे बुलाती है। फरिश्ते भी इंसान को इसीलिए सजदा करते हैं क्योंकि इसमें खुदा का नूर जाहिर है। गज़ल के आखिर में खुदा के इश्क में ज़ख्मी आशिक फरियाद करता है कि मैं तेरे बिना रह नहीं सकता, लेकिन अब तेरे गम का बोझ भी बर्दाश्त नहीं होता। ए इंसान, तुझ में है रोशन हुस्न अल्लाह का, काश अपने आईनाए दिल को तू साफ करता। कर पाक शजरे हस्ती को जलाकर उल्फत की आग में, जब तक जल न जाए रहेगा कैदे हस्ती में डूबा।
छोड़कर दुनिया को अकेला ही तू पर्दे से निकल, बेवा की तरह क्यों दुनिया के ताने बाने में है फंसा। नफ़े नुकसान पर तेरा नहीं है इख्तियार, नुकसान हुआ तुझे कि तू नफ़े के चक्कर में था। है हकीकत कि अदम में तू वजूद का पाबंद नहीं था, आया जब इस दुनिया में तो तेरा नाम फर्जी रख दिया। आसमां से रोज आती है इश्क के तबले की गूंज, क्या हुआ था एक सुबह सुनी क्यों ना तबले की सदा। तू समझ तेरी हकीकत है एक पानी के कतरे जितनी, दरवेश सभी कहते हैं कि इश्क है तेरी बिना। कद्र अपनी यों समझ कि खास मेहमान है तू फजल के दस्तर खान पर, सब तेरे वजूद से है तू ही तो है मकसदे खुदा। आदम का न आलम का था नामो निशां, वहदत के खेमे में खुदा का हमनशी तू ही तो था। सजदा आदम को हरगिज ना करते फरिश्ते अर्श पर, देखते वो गर ना तेरे जिस्म में जाहिर नूरे खुदा। हो शहीद इश्क में ए दिल की शहीदों की नज़र में एक सा ही रुतबा है आशिक और माशूक का। गरचे एक कतरा अपनी जगह से पहुंचा कोह पर, उसी मय का कतरा था जो तूने मुझे पिलाई थी बेहिसाब। क्या है किसी मय में ऐसी तौफीक कि दिखा दे बेपर्दा तेरे नूरे हुस्न का। जर्रा जर्रा सुने मंसूर के नारों को, गर नूरी रुख से अपने पर्दा हटा दे। मर रहा हूं तुझ पे, मुश्किल है तुझको छोड़ना भी, इश्क का बीमार कब रखता है उम्मीदे शफा। मैं हजारों बार गम बर्दाश्त करता ही गया, तू गम में मेरे इजाफा ही इजाफा करता गया। गम का शिकवा तो मोइन करता नहीं, पर सोच जरा बोझ हाथी का मच्छर किस तरह खींचे सदा। गज़ल 118। ख्वाजा साहिब फरमाते हैं कि इस रूहानी राज से कोई वाकिफ नहीं कि दोनों जहान में सिवाय खुदा के कोई और नहीं है। वह खुद ही माशूक है और आशिक भी वही है। वो यह कहता तो है कि दिल में कोई नहीं छुपा, लेकिन दिल में इश्क के नगमे सुनने वाला भी वही है। इश्क का दावा कोई कर नहीं सकता, क्योंकि दिलो जां में बसने वाला भी वही है।
सिवा अल्लाह के दर नहीं कोई दरमियाने दो जहां, हैं सो दलीले पर कोई इस राज से वाकिफ कहाँ। नुक्ता मैं और तू के राज का हम सभी से है छुपा, सैकड़ों में भी कर नहीं सकता कोई इसे तफसील से बयां। आशिको माशूक को खुद में से खुद पैदा किया कि उस पर दूसरा कोई नहीं है निगहबां। अपने सीने में सुरीला नगमा सुनता है तू, फिर कहता है कि इस घर में नहीं कोई निहा। जिंदा दिल को मौत का गम रोज़े अज़ल से नहीं हुआ, ए हयाते दिल नहीं जिंदा कोई उसके सिवा। इश्क का दावा कर सकता नहीं कोई कि जानो दिल में अपने है वही हम राहे जां। जानो दिल से सह रहा है तेरे गम का बोझ मोइन, कि सिर्फ जुबां से कोई तेरा तलबगार नहीं बना। गज़ल 119। इस गज़ल में आशिक को हिदायत दी गई है, अगर मस्ती की हालत में तू अंदर की आंख खोल ले तो तुझे महबूब का दीदार हो जाएगा। सौ सालों तक पढ़ी रात की नमाज और दिन के रोज़ों से बेहतर वह पल है जब तू अपने जिस्म से ऊपर उठे। खुदी को मिटाकर ही तू रूहानी बुलंदी पर पहुंच सकता है, मंजिले मकसूद को हासिल कर सकता है। सब तरह की चतुराई छोड़कर उसकी रज़ा में रहे, अपने रहबर की गुलामी और उसकी खिदमत उसी तरह कर जैसे अयाज़ ने महमूद की खिदमत की थी। मस्त होकर गर तू अपने दिल की आंख खोल दे, यार का दीदार तू पहली नज़र में ही करे। गर एक लम्हा हस्ती से गुजरे, बेहतर है उन सौ सालों से जिसमें तू पढ़े रात को नमाज और दिन में रोज़ा रखे। गाफिल हो गर राज दिलबर का पाने में तू, बेहतर है कि दुनिया से तू पर्दा करे। तेरी खुदी में है छुपा रुतबा तेरी बुलंदी का, बगैर इसके तू अपना सर बुलंद ना कर सके। फलक के पासों से तू अपनी जान को सलामत ना रख सके, गर जुए बाजी तू फलक के बाजी गर से करे।
नाज से तू मंजिले मकसूद पर पहुंचे कहाँ, सर झुका कि मार्फत की राह को तू तय करे। नाज से तुझको ना आने दे तो तू ना जा कि आखिर, वो मोहब्बत से तुझको बुलाए नाज उस दम तू करे। गर तू बंदगी करे तख्ते सुल्तानी पर बैठे, मोइन अयाज ने महमूद की खिदमत की थी जैसे। गज़ल 120। इस गज़ल में आशिक अपनी हालत बयान करता है कि माशूक ने वहदत की ऐसी शराब पिलाई कि दिल में मुझे हू की हूक सुनाई देने लगी। मैं की कैफियत ऐसी थी कि दिल में यार का दीदार हो गया। उसकी मौजूदगी के एहसास ने खुदी को फना कर दिया। मैं उसमें और वो मुझमें समा गया। ऐ साकिए वहदत, मुझे यह जामे में कैसा दिया कि हर घड़ी दिल से मेरे आती है हू हू की सदा। खामोश रह ए जामे मैं, क्यों जोश में टपके है तू। खामोश रह ए बांसुरी, तुझे फूकता है खुद खुदा। न जाने कैसी दी मैं कि एक घूट में ही जामे दिल धुल कर चमक उठा ऐसा कि दीदारे यार हासिल हुआ। हुस्न दिलबर का देखकर मैं महा की तरह आशिक हुआ। नाज से उसने गले लगाया, कहा कब तक रहेगा तू मुझसे जुदा। मैंने उन मकामों को भी देखा और किस्से भी सुने, पहुंचा उस जगह जहां गुजर अब तक किसी का ना हुआ। दामन अक्ल का छोड़कर पहुंचा मैं बाजारे जुनू में, देखा कि मटके में भरा मैखाना वहदत का है सजा। एक जाम भरकर याद में उस दिलरुबा के पी गया, फना खुद को करके लाफानी जिंदगी को पा लिया। खुदा की ज़ात में गुम होकर न गुनाह बाकी रहे न बंदगी। कैफियत हुई ऐसी कि मैं उसमें और वो मुझ में समा गया। दावा ना कर ए मोइन कि दीवान ये अनमोल है, अभी तो मार्फत का मैंने एक पन्ना भी नहीं लिखा। गज़ल 121। इस गज़ल में बताया गया है कि माशूक की जुदाई आशिक को बेसब्र कर देती है। हर पल उसी का ख्याल दिल में आता है। ऐसी हालत में आशिक फरियाद करता है कि कभी तो तू अपने हसीन चेहरे से नकाब हटा। आशिक कहता है कि अगर खुदा के मस्तानों को इश्क की शराब नसीब हो जाए तो दिल पर पड़े सारे पर्दे उठ जाएं।
कभी तो हँसी रुख से अपने नकाबे जुल्फ उठा कि एक नज़र से हज़ारों आशिकों पे चोट लगा। शराब से तू निकल या फिर उठा दे पर्दा कि दिल जलों को सब्र नहीं अब जुदाई का। जुदाई में तेरे हुस्न के सब्र अब है नामुमकिन, हर लम्हा मेरे दिल में तू बार बार है आता। एक पर्दा उठा कि तूने मेरे दिल को छीन लिया, गर हुस्ने चेहरा दिखा दे तो रहे ना दिल ना जां की दुनिया। दिल तू खाक बन आकर मजलिस में रिंदों की, कि खाके दिल पे छिड़क दे तेरे शराबे खुदा। गर खुदा के मस्तानों की मैं हो जाए नसीब, हर पर्दा उठ जाए तेरे दिलो जां का। वो आधी घूंट ही दिल पर मचाए है शोर अनल हक का, खामोश रह मोइन नज़र डाल के देख मकाम अपना। गज़ल 122। इस गज़ल में आशिक अपने दिल को दिलबर का राजदार बताता है। उसके लिए माशूक ही दिल का नुक्ता और दायरा है। उस माशूक का आशिक के दिल में ही ठिकाना है। आखिर में ख्वाजा साहिब ने आशिक को दिल खोलकर इश्क के राज को बयां करने को कहा है। ए दिल, तू राजदार एक ही दिलबर बेमिसाल का है, गर तीर मौत का आए तू ही उसका निशाना है। इश्क की भट्टी से जो चाहत की लौ उठती है, वो तेरी जुबां के अंगारों का फसाना है। बदन है दायरा, है दरमियां इसके नुक्ता दिल का, मेरा दिल हो दायरा तो तू ही नुक्ता तू ही दायरा है। पूछा उससे किस लिए है पर्दे में तू निहा, बोला तेरा वजूद ही मेरे लिए पर्दा है, तेरी हस्ती बहाना है। हुमाए इश्क फंसा कब जहां के फंदों में, तेरी मुर्गे जां कैदे आबो दाना है। इंतज़ार में है वो तेरे दर पे तू नहीं जानता, ढूंढता है जिसे तू उसका तेरे अंदर ही ठिकाना है। मोइन मिंबर पर चढ़कर बयां कर नुक्ताए इश्क, तू बागे इश्क की बुलबुल दर ज़माना है। Radha Soami Satsang Beas की पुस्तक Hazret Khawaja Moinudeen Chishty अजमेर के गरीब नवाज का समापन। ऑडियो कॉपीराइट 2022, सर्वाधिकार सुरक्षित। Radha Soami Satsang Beas.